वाटर हेमर होता क्या है ? डिफ्रेंट टाइपस ओफ वाटर हेमर इस पर बात करिएग और यह बहुत इंपोर्मेटिव वीडियो है इस वीडियो को पूरे इंड तक देखें सबसेब लगे वाटर हेमर डेफिनेशन पढ़ेंगे In terms of fluid mechanics, मैं इसे आपकर इन जापनत समझाता हूँ Suppose हैं हमारा tank है और यह हमारी pipe है यह वाटर की लेबल यह है हमारी h है अब यह हमारी pipe है तότε यह pipe की डाइमिटर करते हैं d pipe में जो fluid है जो water है वो भी velocity से travel कर रही है पर यह पाइप जो है अब हमारा ओपेन पूजिशन पर है यह मैंने जो बाउट दिकाए टी सेक्षन हो हमारा ओपेन पूजिशन पर है तो जो वाटर की जो फ्लो होगी वेलोसिटी कुछ है तो मिन्स यहाँ पर फ्लोरेट कुछ होगी मिन्स Q is equal to AB एडिया हमारा पाइब है फ्लोरेट है मिन्स कुछ काइनिटिक एनरजी है तो हमारा केईवन ओपेन पूजिशन पर हमारा मैक्समून काइनिटिक एनरजी यहाँ पर है तो यह हमारा सिष्टा है सपोच हम मैं क्या करता हूँ वाल्व को क्लोज करता हूँ यह वाटर की फ्लोव हो रही है वेरोसिटी भी के साथ है अब मैं वाल्व को क्लोज कर दिया और यह मैंने जो वाल्व क्लोज किया यह रैपिट क्लोज किया ओके फ्रेजवाली क्लोज नहीं किया यह मैंने रैपिट क्लोज कर दिया तो रैपि के लिन्ट का मैं बात करें हमारी जिलो हो गया मिन्स लो अफ करवेशन अफ एनरजी के एकोडिंग जो हमारा कैनिटी एनरजी था वह हमारा प्रिसर एनरजी में चेंज हो गया तो जो हमारा streamlined flow था, वो हमारा क्या हो गया, wave flow बन गया, यह हमारी कुछ waves, waves के साथ flow करेगी, ओके, तो यहाँ पर एक waves create हो गया, तो waves soak के चलते ही, हमारा pipeline जो होता है, वो burst भी हो सकता है, ओके, जो valve है, वो rapture भी हो सकता है, तो हम लोग, इसे हम लोग करते है, water hammer, ओके, क्यों करते है, water hammer, अब हम देखेंगे, जो हमारी ships में, जो steam line यह होती है, वहाँ पर कैसे water hammer होती है, ओके, support, और मैं example लेता हूं, यह हमारी boiler और यह हमारी boiler है, और यह अमारी steam line है, यह चल है, यह steam line है, और यह अमारी यह टाइंक है, और बोह सकते हैं, तो हमारी steam boiler है यह हमारी boiler है और यह हमारी steam line है यह हमारी inlet valve है ओके तेहां पर जो steam line जोगी वो steam pipe जोगी वह हमारी कुछ ऐसे अरेंज़ होती है होती है और यह हमारी steam trap होती है और इसके बाद हमारा अगे लिटन वाल होता है अब हमारी अरेंजमेंट हुए इस्टार्टिंग में यह हमारी क्लोच पोजिशन पर आप इसे ऊपिन करते हैं हमारी दूट करने के लिए का और यह फियूल टेंक तो इस्टार्टींग में जो वह होगी वह कोड़ पोजिशन पर होगी और एस सुन एस सून अगर वह इसे रैपिन ओपन करेंगे तो जो पोड़ पोजिशन है और अगर ऑट वंकुछ इस्टेम आर है तो इस्टार्टिंग में कुछ कंडेंस्ट हो सकती है वाटर सपोग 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 सब्सार्टिंग को मैं अब आपको बता रहे हूं Q कि स्टार्टिंग मैंने बोला था हमारा था हमारा चन्डेनस ऑल जी की अब देख तो आप ब्लैइक यहां रहा है अप क्या हो रहा है हम लोगोंने भब सेनल एक आपेपल ay ну तो है यह स्तीम जो है stem जो है एक tribe full성 में आएगी city तो में प्रिसम नीचे फ्लूट आए जो नेचर वह मारी वेव फोंग, वेव फोरमिसल करेगी और आजे हमारी सपेट हमारी ये बेंडिंग मैंने ये आपको ये सेट्शन भी हम लोगोने चोजग कर लिया ही हमारी बेंडिंग है आप इससे क्या होगा जो इस पार्टिकल को ड्राइब करेगा इसलिए हम इसे करते हैं राटिकल को फ्लो कर गया जिसके चलते हैं। विना हो रहा है और उसी को हम लोग करते हैं steam driven flow water हैमारी यह हमारी पहली टाइप्स थी अब हम बात करते हैं सकेंड टाइप की नाव सकेंड टाइप में क्या होता है सपोर्ट सेम कंडिशन हम लेते हैं सेम कंडिशन लेते हैं यहां हमारी आप देख रहों condensed water है सेम हमारी steam जो है high velocity के साथ flow कर रही है तो इससे हमारा क्या होगा अधियर waves generate होगी तो यह हमारी waves generate हो रही है तो यहां पर हमारी crest बोल सकते हैं यह हमारी trough है यह हमारी crest है और यह हमारी trough है यह हमारी इस्टीम बोल करती है और इस रिजन पर आती हैं तो इस रिजन पर जो होगी यह भी condensed particle है यह भी condensed particle यहां भी condensed particle है तो steam जो है चारों और से हमारी condensed particle के surrounding में तो हमारा steam जो है कम time लेगी वो condensed होने में means यहाँ steam itself condensed हो जाएगी steam condensed हो जाएगी तो हम लोगों ने प्रेशियो पढ़ा हुआ है अगर water से steam condensed होती है तो उसकी volume increase होती है 1600 times अगर हमारा steam से अगर water में change जाएगी तो volume reduce उतना ही time होगी means यहाँ पर क्या हो रहा है जो steam की expanded particles थी वो हमारी collide कर रही है और हमारी water particles में convert हो रही है तो इससे क्या होगा tremendous collision generate होगा tremendous collision generate होगी जो induced इसलिए हम इसे कहते है induced condensed type of water है क्योंकि हाँ induced हो रही है okay steam water में changes हो रही है और जिससे हमारे induced हो रही है pocket form हो रही है तो इससे हमारा condensed जो है वो हमारा rust करेगी और हम पर pressurized करेगी और एक pocket form होगा और tremendous amount of collision होगी जिसके चलते अगें hammering phenomena देखा जाता हो रही है pipeline जो होती है रप्चर हो सकती है या bank rupture हो सकती है या valve rupture हो सकती है तो यह हमारी second phenomena थी यह हमारी functions थी next हम पढ़ें कि couches and prevention तो सबसे पहले हमारे couches का बात करें couches हमारे यह होती है जो steam में जो होती है वो carry over water होती है तो carry over water यह सबसे important couches है तो यह क्यों होती है because of mechanical separation होती है वो अगर proper work नहीं कर रही है मैंने steam drum में आप लोगों को पढ़ाया था mechanical separation like primary separator several separator dry box अगर anti-priming अगर यह सारे चीज़ें अगर function सही से नहीं कर रही है उसकी efficiency decrease हो गए यह तो क्या होगा proper dry steam produce नहीं होगी जिससे हमारी carry over water कुछ present होगी तो इससे हमारा water hammer की chance होती है क्योंकि water hammer क्यों होता है क्योंकि steam की particle condensed होती है water में फिर steam भी उसे dry कर दिया है condensate induced होती है इसलिए होती है तो अगर हमारी steam ही dry होगी तो हमारा जो भी water pepper वो condition होने का chance ही नहीं है तो हमारा सबसे बड़ा काउज है जो हता है carry over water and stream next हमारा काउस हमारा यह है next लुग हम बात करते है prevention तो prevention क्या-क्य होनी चाहिए सबसे best prevention होनी चाहिए हमारा जो हमारी यह है अब देखरो वाल्ब है तो यह बात जो होनी चाहिए यह ग्रेजुली ओपेन एंड ग्रेजुली खोज होनी चाहिए रैपीड ओपनिंग नहीं होनी चाहिए फर्स्त निमारा यह है जो कौजिस का मैंने बाद क्या उसे एलिमिनेट करना पड़ता है लाइक मैंने इस्टीम क्या वालिटी कैसे मैं एक होती है जो भी मैकनिकल सेपरेटर से प्रामरी सेकेंडरी ड्राइबॉक्स एंटी प्रायमिंग उसकी फंक्सन सही होनी चाहिए तो उससे क्या होगा इस्टी की quality को increase करता है तो हमारी separation proper होना चाहिए ताकि dry steam produce हो तो यह भी हमारी prevention है फ़र तिंग की बात करें तो यह जो मैंने आपको दिखाया है यह जो circle किया है यह हमारी steam trap है तो steam trap जो functions होती है वो condensed steam को जो भी condensed होती है उसे यह track कर लिती है तो हो यह हमारे functions प्रोपर function होनी चाहिए steam trap next prevention जो मैंने दिखाया steam line होती है steam line को हम proper drain करेंगे हमारी condensate का बोती है starting stage में होती है और हमारी final stage में होती है जो भी steam line के जो last stage होती है तो before starting जो भी fuel tank को हम hit कर रहे है तो steam line को जो हम proper drain करेंगे ताकि कोई भी condensed ने तरह दिन शिट नाओ इस्टीम लाइन में ते अमारी एक next prevention बोल सकते हैं and next other last prevention भोल सकते हैं हमारी velocity जो भी हम velocity जो steam velocity supply करें हो घ्रैजवली इंक्रीज करेंगे अगर हम sudden full steam velocity अगर इंक्रीज करेंगे तो large velocity means large impact of force तो लार्ज इंपक्ट आप फोस की चलते वी हमारा वहां वही सें फिनोमीना होगा और जिसके चलते हमारा वाटर हैमार होगा और नेक्श्ट चिंग आपनें पाइप की जो मैटेरियल्स ग्रेट होती है हो हमारी एच पर रिक्वार्वेंट होनी चाहिए जो हाई टेंपरेचर प्रेसर हमारी जो पाइप रेजिस्ट कर सके तो यह हमारी प्रेशन थी तो यह आज की हमारी वीडियो थी वाटर हैमर ताइप्स ऑफ इस अगर आपको कही अच्छा लगा तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब कर दे और थाइक यू फर वाचिंग इस वीडियो